अच्छे अपने फादर के बारे में बताओ कितनी मुश्किल थी के लोकल होने की वज़े से मेरे पापों वहीं पे थे युनिवर्सिटी में एज डेपिटी रिजिस्ट्रार तो मतलब जब मैं शायद मेरा स्टार्ट हुआ था ना करियर मेरी इंजिनेरिंग स्टार्ट हुए थी तो अब पापा शिफ्ट हो गए थे दूसरी ब्रांच में वहां पे एक और कॉलेज है वेदिक साइंस का अंडर पी उई तो वहां पे शिफ्ट हो गए थे बट हां मैं तब काफी साल से मैंने देख्या मैं बच्पन में वहीं पे रही हूं उस कॉलेज में वो जो घर रहे हैं वाइट वाले बॉइस वाले के बिल्कुल सामने हैं चार घर था कॉलेज हुए जब कोई बच्चे नहीं होते थे दस बच्चे होते थे बच्चे कैंपस में और इतने बड़ी बड़ी बिल्डिक तो मतलब मेरे लिए काफी मैं बच्पन चो सोचती थे यहां तो नहीं पढ़ूंगी यार कुछ भी हो जाए यहां कुछ भी होता रहता है भई कोई हो और स्कूल के लिए हमें इतना मुश्किल से जाना पड़ता था तब विल्कुल डेवलाप्मेंट नी थी उस एरिया में पर रही हुआ जो हम नहीं चाहते हैं हमने कॉलेज देखा नहीं था लेकिन हम भी नहीं चाहते हैं जो देख जब मैं पहली बार गई थी मुझे आदे कंपनी कुछ बिंगे और हम रात में पहुंच रहे हैं इतना अंधेरा ऐसा लग रहा था कि किसी भाई मारने वारने तुरे लिए किसा रहा हम है और हम वहां से निखले और एक एक लाइक थी कैमपस के भार में उस पे से क्यूर्टी गाड के उस पर मैंने का बस यह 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 मुझी पापा हम सब ऐसे बोल रहें तो काफी से क्यूड़ेड एरिया अकेले कैसे रहेंगे पर फिर हो गया दीरे-दीरे करके डिवलाप्मेंट हो गई तो अब तो तुम लोग भी शिफ्ट हो गया ना चंडीगड अब तो हम चंडीगड आ गये हैं तो हां सही हो गया